Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक Paytm यूज़र हैं, Paytm एप्लीकेशन चलाते हैं और Paytm UPI से आप पेमेंट भी करते हैं, तो आपने वहाँ पे एक चीज़ देखी होगी, जब भी आप किसी को अपनी upi id देते हैं तो उसमें आपका नंबर भी चला जाता है, क्योंकि जो upi id होती है वो होती है आपका नंबर और एट द रेट Paytm. लेकिन आप में से कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो वहाँ पर अपना नंबर शेयर नहीं करना चाहते। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप Paytm में एक से ज़्यादा upi id कैसे बना सकते हैं, कैसे क्रिएट कर सकते हैं। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा आपको ये होगा कि जब भी आप किसी को अपनी upi id बताएंगे, देंगे पेमेंट के लिए, तो वहाँ पे आपका नंबर नहीं जाएगा, हम दूसरी उसमें क्रिएट कर लेंगे। वो मैं सब आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर विजिट किया है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले Paytm एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे Paytm एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमारे सामने होम स्क्रीन आ जाएगी। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले जो टॉप लेफ्ट में यहाँ पे अपनी प्रोफाइल का आइकन दिखाई दे रहा है, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लूँगा। तो यहाँ पे हमें UPI and payment settings के अंदर जाना है, तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे। ठीक है, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करके हम हमारे सामने यहाँ पे आप देख सकते हैं अदर सेटिंग्स आ गई, manage UPI IDs, manage UPI number. तो हमें upi id बनानी है, तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, UPI manage UPI IDs के ऊपर। उसके बाद हमारे सामने ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी upi id है, यहाँ पे ऐड न्यू upi id बोल रहा है, तो हमें नई upi id create करनी है, तो हम इस ऐड न्यू वाले पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने रैंडम इसने काफ़ी सारी upi id दे दी हैं। यहाँ पे शो मोर ऑप्शन पे भी आप क्लिक कर सकते हैं, तो मैं इस पे भी क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने काफ़ी सारी upi id आ गई हैं। तो आप इसमें से कोई भी upi id बना सकते हैं और इसमें आपका नंबर भी नहीं आ रहा है। तो मैं आपको एक बना के दिखा देता हूँ। जैसे मैं एक ये वाली आईडी बना लेता हूँ। ठीक है, इस पर हमें सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा आ गया upi ID is updated successfully. ठीक है, ओके पे क्लिक कर देंगे। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे दो upi id आपको दिखाई दे रही होंगी। ठीक है, ये हमने अभी बनाई है और ये हमने जो हमारी पहले जो हमारे फ़ोन नंबर के साथ होती है ये दूसरी आईडी ये है। तो इस तरीके से आप अपने Paytm के अंदर एक से ज़्यादा upi id create कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आप सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से Paytm के अंदर एक से ज़्यादा upi id create कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.